आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन की फोड़ो खीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ। अभी डाउटनेट प्रशन दिया है, 50 cm दूर रखे किसी बिंदूस रोट के द्वारा एक सीजियम सेल को प्रदिप्त किया जाता है। इस सेल के सीरो पर 60 वोल्ट का विभुवांतर है। जब वही प्रकाश रोट जो है, एक मीटर दूर रखा जाये तो सेल से उस सरजित फोटो इलेक्टरॉन रहती है, अगर हम लोग0 के समान उपाती हो जाती है। अब इसके अनुसार अगर हम लोग0 को देखें, तो जो तिवरतs रहती है तो यहाँ पर हम लोग प्रदिब्ती प्राप्त हो रही है उसकी जो तिव्रता होगी उसको हम लोग i, 1 मान लेते हैं अब इसी दिरुको 50 cm से बढ़ा करकि क्या कर दिया गया है कि 1 meter कर दिया गया है ठीक है तो मान लेते हैं कि यह वाला होगे हमारा 1 meter यानि कि एक मीटर बराबर कितना होगी अगर हम लोग इसको सेंटी मीटर में परिवर्थित करेंगे तो यह हो जाएगा 100 सेंटी मीटर के बराबर तब यहाँ पर तिवरता जो होगी आई-टू हो जाएगी अर्थाद हमारे पास जो तिवरता आई होती है वहर दूरी के वर्ग के वित्करवानुपाती हुती है ठीक है इस तरफ से तो हम लोग अगर यहाँ पर देखे तो जो प्रकास एलक्ट suspense है वहर तिवरता आई के समान या फिर photo electron की संख्या जो है ग्याद करनी है तो इसके अनुसार अगर हम लोग देखें तो हमारे पास यहाँ पर हो जाएगा N1 बटे N2 बराबर यहाँ पर होगा D2 बटे D1 और फिर पूरे का हो जाएगा work अब हम लोग यहाँ पर मान रखते हैं तो हमारे पास यहाँ पर हो जाएगा N1 बटे N2 पहले में N1 था फिर बाद में N2 हो गया ठीक है अब दूरी को अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो यह हो जाएगा दूसरी स्थिती में हम लोग 1 मीटर यानि की 100 सेंटी मीटर लेंगे फिर पहली स्थिती में 50 सेंटी मीटर था अब इसका वर्ग कर देंगे तो यह 50 से एक बार में 50 से दो बार में यानि की 2 का वर्ग हो जाएगा अर्थात यह हो जाएगा 4 और इसको देखें तो यह 4 बटे 1 के रूप में हमें प्राप्त होगा अर्थाथ हमारे पास यहाँ पे 4 बटे 1 जो है इसको हम लोग इस तरह से देखो N1 बटे N2 बराबर हमें यहाँ पे 4 बटे 1 प्राप्त हो रहाए अभी यहाँ पे तिरिया गुड़ा कर देंगे तो हमारे पास यहाँ पे मान जो है हो जाएगा N1 बराबर यह इधर गुड़ा हो जाएगा 4 N2 हमें प्राप्त होगा और हम लोगो N2 का मान चाहिए तो 4 को इधर पक्षांतर कर देंगे अर्थाथ हमारे पास यहाँ पे फोटो इलक्ट्रोन की संख्या पहले में जो सर्जित इलक्ट्रोनों की संख्या थी उसके एक बटे चार गुना हो जाएगा हमारे पास यानि कि एक चौथाई रह जाएगा तो इसके अनुसार अब हम लोग अपने विकल्प में आते हैं और देखते हैं कि कौन सा विकल्प जो है सही होगा तो यहाँ पर विकल्प ए दिया संख्या में एक चौथाई होगे तो यानि कि हमारे विकल्प ए जो है सही हो जाएगा जो फोटो इलक्ट्रोने संख्या में एक चौथाई हो जाएगे तो यह रहा हमारे प्रश्ण का उत्तर और हमारे बाकी विकल्प जो हैं गलत हो जाएंगे धन्यवार